नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार, पाँच और 6 फरवरी मकर राशि के महाराशि फल के बारे में।
दोस्तों, मैं जानता हूं कि तुम्हें क्या परेशानी है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपके पूरे जीवन को ना बदल दे तो फिर कहना। साथ ही इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे मंत्र भी देने वाले हैं जिन्हें दिन में दोस्तों कभी भी अपने मन में ही पढ़ लेने से आप जो कहोगे वह प्राप्त होगा। करोड़ के मालिक भी आप बन सकते हैं। तो दोस्तों, आज का इस वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, कोई भी इंसान, कोई भी दुनिया की ताकत आपको करोड़ों के मालिक बनने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आपके राशि के जितने भी जातक होते हैं दोस्तों, भाग्य से बहुत ही उज्जवल होते हैं। आपका भाग्य आपको बहुत ही ज़्यादा साथ मिलता है। लेकिन दोस्तों, कभी-कभार ऐसा होता है जब आप अपने रास्ते से भटक जाते हैं, कुछ गलत संगत, कुछ गलत आदत की वजह से आप अपने जीवन काल में अपने तरक्की को रोक देते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इसी कारण कभी-कभार आपको दुखों का भी सामना करना पड़ता है, परेशानियों से भी आपको उलझना पड़ता है। लेकिन दोस्तों, अब वह दिन चला गया। आप जितने भी पिछले समय में कष्ट झेले हैं, जितने भी परेशानियों से आप गुजरे हैं, उससे ज़्यादा अब माँ लक्ष्मी आपको देने वाले हैं। आप करोड़ों के मालिक बनने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अब हो जाएं तैयार। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके जीवन काल की बहुत ही सटीक जानकारी देने वाले हैं, जिन्हें एक बार कर लेंगे तो दोस्तों आपका जीवन ही बदल जाएगा, आप करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब भी किसी जातक के भाग्य चमकता है तो दोस्तों उनके जीवन में विभिन्न प्रकार के प्रश्न खड़े हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, और जो व्यक्ति समझदारी तरीके से सही प्रश्न का चुनाव करता है उनके जीवन काल में करोड़पति बनने से उन्हें कोई भी इंसान नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपके जीवन की कुछ ऐसी सटीक भविष्यवाणी करने वाले हैं, कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बात बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके जीवन काल के लिए सबसे बड़ा ज्ञान होगा, जिन्हें अगर आप एक बार सुन लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन काल में करोड़ों का मालिक बनने से आपको कोई भी रोक नहीं सकता। दोस्तों, हमारा कहने का तात्पर्य यही है कि जो भी जातक हमारे आज की इस वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा, उन्हें मालामाल होने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकता। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में कुछ जानकारी ही ऐसी है, कुछ ज्ञान ही ऐसी है, कुछ उपाय ही ऐसी है, कुछ मंत्र ही ऐसे हैं और कुछ आपके जीवन काल की समाधान ही ऐसी है जो कि दोस्तों आपके जातकों के लिए खास तौर पर बनाया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इन्हें कर लेंगे तो दोस्तों आप पर यह बिल्कुल ही रामबाण साबित होगा और दोस्तों आपको अपने जीवन में सबसे ऊंचाई तक लेकर जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ये मूल मंत्र आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं।
इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि इस समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे दोस्तों सीधा माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद पाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं एक अच्छे विचार से, एक अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी। दोस्तों एक निर्धन व्यक्ति था, वह सरसों के तेल का दीपक जलाकर नित्य गली में रख देता था। क्योंकि गली अंधेरी थी इसलिए वहां से गुजरने वाले राहगीरों को बहुत ही लाभ मिलता था। निकट रहने वाला एक धनवान व्यक्ति प्रतिदिन भगवान के मंदिर में एक ही घी का दीपक जलाया करता था। मृत्यु होने पर जब दोनों यमलोक पहुंचे तो दोस्तों धनपति को निम्न श्रेणी और निर्धन को उच्च श्रेणी की सुविधा प्रदान की गई। जी हाँ दोस्तों, धनपति को यमराज का यह न्याय ठीक नहीं लगा और उन्होंने यमराज से इस संदर्भ में प्रश्न किया। तो यमराज बोले, पुण्य की महत्ता धन से नहीं, कार्य की उपयोगिता अच्छे भावना के आधार पर होती है। मंदिर तो पहले से ही प्रकाशित था। उस व्यक्ति ने ऐसे स्थान पर प्रकाश फैलाया जिससे हजारों जरूरतमंद तक प्रकाश पहुंचा और इसी वजह से वह पुण्य का भागी बना। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि माँ लक्ष्मी आपके आने वाले जीवन में क्या-क्या खुशखबरियां देने वाले हैं, क्या-क्या कामयाबी आपको यह समय मिलने वाले हैं। और दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको वह मूल मंत्र बताने वाले हैं जिससे कि दोस्तों आपको अपने जीवन में सबसे ऊंचाइयों तक लेकर जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आज के इस दौर तो आप देख ही रहे होंगे किस प्रकार आजकल पैसों के लिए यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ का दौड़ भाग करते रहते हैं। दोस्तों हर व्यक्ति का अलग-अलग पैसे कमाने का यह जरिया बन चुका है, क्योंकि दोस्तों पैसा यह समय बहुत ही बड़ा कीर्तिमान बन चुका है। जी हाँ दोस्तों, कहावत में कही गई है कि बाप ना बड़ा भैया, सबसे बड़ा रुपया। जी हाँ दोस्तों, और पैसे से ही हर जरूरत पूरी होती है। दोस्तों हर इंसान चाहता है कि हमारे जीवन काल में हमें पैसा मिले, उतना ही सही जितना कि हमारा घर संसार सुखी से चले। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों पिछले कुछ समय से चल रही किसी चिंता से राहत मिलेगी और आप अपने व्यक्तित्व कार्य में ध्यान दे पाएंगे। घर के बड़े बुजुर्गों का भी आशीर्वाद व स्नेह भी आप पर बना रहेगा। युवा वर्ग अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहें, निश्चित ही आपको सफलता प्राप्त होंगे। दोस्तों आपका अपने रुके हुए कार्य को पूरा करने का समय बहुत ही अनुकूल है। भविष्य संबंधी नई नई योजना बनेगी।
बच्चों को शिष्टता और संस्कार देने में आपका विशेष योगदान रहेगा। अध्यात्म के प्रति भी आपका रुझान रहेगा। व्यवसाय में भी अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अथक मेहनत की जरूरत है। यह समय आपके मन व्यवसाय संबंधित जो भी सपने अथवा कल्पनाएं हैं उन्हें साकार करने का उचित समय है। नौकरी के लिए प्रयासरत युवाओं को कोई शुभ सूचना मिल सकती है। दोस्तों, समय आपके लिए बेहतरीन परिस्थितियां बना रहा है। किसी नजदीकी मित्र का सुझाव और सलाह आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होंगे। सामाजिक गतिविधियों में आपका रुझान बना रहेगा। नए संपर्क बनेंगे और कई बेहतरीन जानकारियां भी हासिल होगी। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी भी तरह का लेन देन करते समय जल्दबाजी न करें। बेहतर होगा कि किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें, क्योंकि निवेश संबंधी मामले में कुछ असामंजस्य की स्थिति बनी रहेगी। आपके तरक्की को देखकर कुछ लोग जलन की भावना से आपकी आलोचना करेंगे, इससे आप भी सावधान रहें। व्यवसाय योजना पर काम करने के लिए उचित समय है। आपको उचित सलाह तथा सुझाव भी मिलेंगे। मीडिया, कंप्यूटर आदि जैसे व्यवसाय में बेहतरीन सफलता मिलेगी। सरकारी सेवारत लोगों को कोई ऑफिशियल यात्रा भी करनी पड़ सकती है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। दोस्तों, जीवन साथी के साथ परिवारजनों का उचित सहयोग रहेगा। युवा लोग प्यार में पड़कर अपने करियर से समझौता न करें। पारिवारिक वातावरण सुखद रहेगा और सुखनामा रहेगा। प्रेम संबंधों में भी भावनात्मक नजदीकियां बढ़ेगी। वहीं दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो बदलते मौसम का प्रभाव स्वास्थ्य पर असर डाल सकता है। परवाह न करें, लेकिन पॉल्यूशन और भीड़भाड़ वाले स्थान पर जाने से परहेज रखें। दोस्तों, यह समय बहुत अधिक मेहनत की वजह से थकान और तनाव हावी रहेंगे। उचित आराम लें। कुछ समय योगा और मेडिटेशन के लिए भी अवश्य निकालें। तो आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि कौन सा मंत्र का जाप करना चाहिए, ताकि दोस्तों जो भी आपके जीवन काल में परेशानियां, जो भी आपके पिछले समय से घर बनाकर बैठा है, दोस्तों यह परेशानियां धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इनके लिए आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यह मंत्र सिद्ध सवार मंत्र है जो कि हनुमान जी द्वारा सिद्ध हैं। दोस्तों, यह मंत्र आपके जीवन काल से सारे परेशानियां, सारे दुख कष्ट को जड़ से ही समाप्त कर देंगे। तो दोस्तों, इस मंत्र को आप ध्यान से सुनिएगा। जी हाँ दोस्तों, मंत्र है ओम हनुमान पहलवान, वर्ष बारह का जवान, हाथ में लड्डू मुख में पान, आओ आओ बाबा हनुमान, नो आओ तो दुआई महादेव गोरा पार्वती की, शब्द साचा पिंड कांचा, भूरो मंत्र ईश्वरो वाचा। दोस्तों, इस मंत्र का उपयोग मंगलवार या फिर शनिवार से आरंभ करें। हनुमान जी को सिंदूर का चोला, जनेऊ लंगोटा, दो लड्डू और ध्वजा चढ़ाएं। इसके बाद लाल वस्त्र धारण करें तथा शनिवार को चने या गुड़ का वितरण करें। इस मंत्र की दस मालाएं प्रतिदिन जाप करें और यह कर्म दो महीने तक करें। सदा पवित्र रहें। हनुमान जी आपको अच्छे फल देंगे। दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक छः है। दोस्तों, भगवान माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।